दोस्तों, खाना खाने के बाद pet me gas बनना, acidity होना, पेट में जलन होना, खट्टी डकारें आना, indigestion होना और पेट में bloating का होना यानी पेट का फूल जाना, ये कुछ ऐसी digestive problems हैं जो कि बहुत ही कॉमनली देखी जाती हैं। और जब इस तरह की प्रॉब्लम्स आपको होती हैं तो इनको ठीक करने के लिए हम कई बार इनो या डाइजीन जैसी कुछ दवाइयाँ भी ले लेते हैं, जिनसे हमें वक्ती तौर पे तो आराम मिल जाता है, लेकिन हमारी प्रॉब्लम वहीं की वहीं बनी रहती है, बल्कि कई बार और ज़्यादा गहरी हो जाती है, उसकी जड़ें और मजबूत हो जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे powerful सीड के बारे में, एक ऐसे बीज के बारे में जो कि इस तरह की सभी digestive problems को परमानेंटली ठीक करने की ताकत रखता है और आपको परमानेंट राहत इन सभी प्रॉब्लम्स में इसको इस्तेमाल करने से मिल सकती है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये कौन सी होम रेमेडी है जो कि आपको ये सब फ़ायदा देती है, इसको किस तरह से आपको इस्तेमाल करना है और कितनी डोज में इस्तेमाल करना है। दोस्तों, जिस सीड के बारे में, जिस होम रेमेडी के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ, ये एक बहुत ही कॉमन चीज़ है जो कि हम सभी के किचन्स में आराम से मिल जाती है और बहुत सारी अलग-अलग डिशेस में भी इसको डाला जाता है। क्या आप गेस कर सकते हैं मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, कौन सा ये सीड है, कौन सा बीज है? दोस्तों, अगर आपके मन में कोई आंसर है तो आप अभी इसी समय इस वीडियो को पॉज कीजिए और अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और देखिए कि आपने जो आंसर गेस किया है क्या वो सही है या गलत है। मैं आपको दो सेकंड का टाइम देता हूँ, आप अभी इस वीडियो को पॉज करके अपना आंसर नीचे लिखिए। अगर आपने अपना आंसर लिख दिया है दोस्तों, तो मैं अब आपको बताना चाहता हूँ कि आपका आंसर सही है या गलत है। दोस्तों, अगर आपने लिखा है अजवाइन, तो ये एकदम सही आंसर है, क्योंकि अजवाइन ही वो सीड है जिसके बारे में आज हम आपसे बात करने वाले हैं। दोस्तों, अजवाइन एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है जो कि सभी तरह की digestive problems को ठीक करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मदद करती है। अजवाइन के अंदर थाइमोल नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है जो कि हमारे stomach के अंदर जो गैस्ट्रिक जूसेस होते हैं, जो कि खाने को हज़म करने का काम करते हैं, उनके सिक्रीशन को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आपका डाइजेशन स्ट्रॉन्ग बन जाता है। इसके साथ साथ अजवाइन अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके पेट के अंदर गैस के फॉर्मेशन को भी कम करता है, आपके पेट के चढ़ने को भी रोकता है और acidity की प्रॉब्लम में भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देता है। दोस्तों, अगर आप अजवाइन को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है कि आप अजवाइन का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं और दूसरा तरीका होता है कि आप अजवाइन का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप अजवाइन को पाउडर बना के इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सबसे पहले इसका तरीका आप नोट कर लीजिए। अजवाइन का पाउडर बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको अजवाइन लेनी है और इसके आप एक नॉन स्टिक तवे के ऊपर डाल के हल्की आंच पे थोड़ी देर के लिए भून लीजिए, रोस्ट कर लीजिए।
इतनी देर तक आपको रोस्ट करना है जब इसके अंदर से एरोमा ना आने लगे। जब आपको इसके अंदर से एक खुशबू सी आने लगे, महक आने लगे, तो इसको आप वहाँ से उतार लीजिए आग से और इसको एक ग्राइंडर के अंदर डाल के अच्छे से पीस लीजिए। जब ये बारीक पीस जाए तो इस पाउडर को आप ले लीजिए और एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर इसको आप स्टोर करके रख लीजिए। इस पाउडर में से आपको आधा चम्मच दिन में दो टाइम इस्तेमाल करना है, खाना खाने के 15 से 20 मिनट के बाद। यानी दोपहर को जब आप खाना खाएंगे उससे 15-20 मिनट बाद आपको आधा चम्मच ही लेना है और पानी के साथ इसको फाँक लेना है। इसी तरह से रात को खाना खाने के बाद इसको आपको फाँक लेना है। अगर आप अजवाइन का पानी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसको बनाना तो और भी ज़्यादा आसान है। इसके लिए आपको क्या करना होता है, आपको एक गिलास पानी लेना होता है और इस एक गिलास पानी के अंदर आपको दो टीस्पून अजवाइन डालनी है और इसको बॉईल करना है। कम से कम तीन या चार बॉईल जब इसमें आपके आ जाएँ तो इसको आप छान लीजिए और इस पानी को हल्का गर्म होने के लिए रख दीजिए। जब थोड़ा ठंडा हो जाए यानी हल्का गर्म रह जाए तो इसको आप खाना खाने के करीब पंद्रह से बीस मिनट के बाद दिन में दो टाइम इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों, अजवाइन जो है ये आपकी सभी तरह की डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स के लिए बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। अजवाइन को आप बारह महीने इस्तेमाल कर सकते हैं, सर्दी में भी इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, गर्मी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि अजवाइन की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। नो डाउट अजवाइन थोड़ी गर्म होती है, लेकिन अगर आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स हैं तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करेगी और आपको इससे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, प्रोवाइडेड कि आप इसको ज़्यादा डोजेज में नहीं लें। अगर आप इतनी खुराक में जितने की मैंने आपको बताई है इसको बारह महीने इस्तेमाल करते रहते हैं तो इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट स्टिल अगर आपका मिजाज गर्म है, आपकी प्रकृति गर्म है और आपको इसको लेने से कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसके डोजेज को कम भी कर सकते हैं। आप आधा चम्मच की जगह पाव चम्मच यानी वन क्वार्टर चम्मच आप इसका ले सकते हैं पाउडर का, और जो पानी आप इसका बनाते हैं उसमें आप बजाय दो चम्मच के एक चम्मच अजवाइन डाल सकते हैं या आधा चम्मच भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि आपको कितनी प्रॉब्लम हो रही है या नहीं हो रही है। दोस्तों, अगर आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स रहती हैं तो आपको अपने खाने पीने का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। ऐसे लोगों को जिनको acidity रहती है, डाइजेशन कमज़ोर है, bloating रहती है या जिनको gas ज़्यादा बनती है, तो ऐसे लोगों को अपने खाने के अंदर चिकनाई, घी और तेल यानी जितने भी ऑयली फूड्स होते हैं उनसे परहेज़ रखना चाहिए। ज़्यादा तेज़ गर्म मसाले, ज़्यादा मिर्च, इनसे आपको परहेज़ रखना चाहिए। चाय और कॉफ़ी आपको कम से कम लेनी चाहिए। स्ट्रेस आपको कम लेनी चाहिए क्योंकि स्ट्रेस भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है आपके डाइजेशन को कमज़ोर करने के लिए। अगर आप स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में रहते हैं तो आपको कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे आपकी स्ट्रेस कम हो जाए। इसके अलावा आपको वेजिटेबल्स ज़्यादा से ज़्यादा लेनी चाहिए और ऐसी वेजिटेबल्स लेनी चाहिए जो कि आप घर पे ही पकाएं और एकदम सिंपल सादे मेथड से पकाएं, ज़्यादा उसमें तेज़ मसाले मिर्च वगैरह आप ना डालें।
दोस्तों, ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो कि अगर आप फॉलो करते रहते हैं तो उसकी वजह से आपको अपने डाइजेशन को इम्प्रूव करने में, अपने stomach को और अपने लीवर को स्ट्रेंथन करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और हमारे साथ इस सफ़र में आगे भी इसी तरह बने रहिए। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.